Dipa Karmakar, जिन्होंने वॉल्ट इवेंट के फाइनल में शानदार प्रदर्शन किया और महज शून्य दशमलव एक पाँच अंक से वो कांस्य पदक से चूक गई। उनसे और उनके कोच से बातचीत की हमारे संवाददाता विमल मोहन।
Dipa Karmakar पदकों की रेस में भले ही पिछड़ गई हों, लेकिन उन्होंने सवा सौ करोड़ भारतीयों का दिल जीत लिया है, खासकर जो माहौल बना हुआ था Rio में दीपा। पंद्रह, सबसे बड़ी बात है जितने भी लोग प्रदर्शन करते रहे, किसी ने सबसे बड़े स्टेज पे अपना बेस्ट प्रदर्शन नहीं किया, आपने प्रदर्शन करके सबको खुश कर दिया।
Thank you thank you so much पूरे इंडियन को। शायद इनके इतना प्रिय था, शायद इसीलिए मैं आज इस पोडियम पे इतना अच्छा परफॉर्म कर पाई। और हाँ, एक तरफ से देखो मैं भी बहुत खुश हूँ मेरे performance से कि मेरा बहुत अच्छा था आज की, मेरा स्कोर 15 प्लस हुआ। पर हाँ, ये और दूसरी तरफ से दुखी भी हूँ, शायद मेडल मिल जाता <laughs> तो सब बहुत खुश हो जाते पूरे इंडियन।
कोच, आप जो प्रदर्शन है बेशक उससे खुश होंगे, क्या ये बहुत बड़ी बात है कि Olympics जैसे स्टेज पे त्रिपुरा की एक की लड़की आके अपना बेस्ट प्रदर्शन करती है, वो भी टॉप वर्ल्ड के लोग हैं उनके बीच?
देखिए, मैं सबसे पहले तो हैप्पी इंडिपेंडेंस डे सबको बोलता हूँ।
Thank you.
और देखिए, मैं जो सिखा के उसको लाया, उसने इससे भी थोड़ा बहुत अच्छा किया और अच्छा कर सकती थी, लेकिन मैं खुश हूँ। अगर मेडल मिल जाता तो बहुत ज़्यादा खुश होता, देशवासी को एक तोहफा दे सकते थे।
जो हमारी जो टॉप स्टार हैं जिम्नास्ट सिमोन बाइल्स जो हैं, उन्होंने हमारी जो कॉरेस्पॉन्डेंट हैं सहयोगी हमारी सुप्रीता दास ने उनसे पूछा कि आप दीपा के बारे में बताइए, तो उन्होंने कहा कि वो जो करती हैं प्रोदुनोवा वो मैं भी नहीं करूँगी। ये कितना बड़ा कॉम्प्लीमेंट है आपके लिए?
बहुत बड़ा कॉम्प्लीमेंट है, पर मैं एक जिमनास्ट के हिसाब से ये बोलूँ कि वो कर सकते हैं और बहुत अच्छा कर सकते हैं मेरे से अच्छा, क्योंकि मुझे नहीं लगता इसके जैसा जिमनास्ट ना कोई था ना कोई आगे होने वाले। वो एक क्लासिक सबसे अलग जिमनास्ट है।
कोच, आपके लिए जैसे अभी ये पदक तो मिस हो गया, लेकिन 2020 में आपके पास दीपा का कोई ऑल्टरनेटिव या बेंच है नहीं, ये आपके लिए फिक्र की बात है?
देखिए, हाँ, दीपा के बाद एक दो जिम्नास्ट है मेरे पास, तो मैं कोशिश करूँगा कि 2020 तक मेरे पास तीन लड़की हो, दीपा तो रहेगी ही रहेगी।
देखिए, ज़ाहिर तौर पे कोच और भारत के सब खेल प्रेमी सोचते हैं आपको मेडल को लेके, लेकिन जब आप आपने प्रोदुनोवा ख़त्म किया तो आप अकेली थी जिनके लिए पूरा स्टेडियम ताली बजा रहा था। ये कितना बड़ा कॉम्प्लीमेंट है इतने बड़े स्टेज पे आके?
बहुत अच्छा लगा, बहुत बहुत ज़्यादा ही कम्प्लीमेंट, बहुत बड़ा कम्प्लीमेंट है ये कि ऐसे पोडियम पे पूरा ऑडियंस मेरे लिए तालियां बजा रहे, तो मैं बहुत खुश हूँ।
थैंक यू सो मच, हमसे बात करने का बेहद शुक्रिया, लेकिन आप अपना कारनामा जारी रखें।
Happy Independence Day.
Happy Independence Day. Thank you, thank you so much.
Thank you so much.